नेम स्नेहा पॉल एज तीस अनमारीड इंस्टाग्राम इट्स स्नेहा पॉल स्नेहा पॉल वेब सिरीज नमबर एक चर्मसुक चावल हाउस पार्ट थ्री कहानी की बात करें तो इस सीरीज में आपको टीना और मीना नाम की दो लड़कियों की कहानी देखने के लिए मिलेगी जो रिष्टे में तो बहने है लेकिन इन दोनों की आपस में बिलकुल भी नहीं जमती है मीना फैशन की गुडिया है, तो बही टीना भी हुशन की रानी है, लेकिन इन दोनों बहनों की मा मीना को लाखों में एक मानती है, कहानी आदे बढ़ती है, और मीना की लाइफ में राहुल नाम का एक लड़का आ जाता है, मीना राहुल को देखते ही अपना दिल दे बैठती और अब कैसे भी करके मीन को राभूल का प्यार चाहिए वह उसको इस हद तक प्यार करने लगती है कि मीना राहूल को पाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है. लेकिन कहानी में Twist तब आता है जब मिना को यह पता चलता है कि रहू तो टीना को पसंद करता है इसके बाद रहू और टीना एक दूसरे के काफी करीब भी आ जाते हैं ये देखकर मिना का दिल तूट जाता है लेकिन अब भी वो कुछ भी करके राहुल को पाना चाहती है इसलिए वो मीना को रसी से बांध कर राहुल को अपने घर गुलाती है अब आगे क्या होगा ये आपको सीरीज देखने के बाद पता चलेगा सीरीज कहानी काफी जबरदस्त होने वाली है जिसमें दो बहनों के बीच राहुल को लेकर होने वाले जगडों को दिखाया जाएगा प्रेलर काफी दमदार है जिसमें स्निहा पॉल अपनी होटनेस से जादू चलाती नजर आ रही है चर्मसुख चावल हाउस पार्ट टू चर्मसुख चावल हाउस एक और चर्मसुख चावल हाउस पार्ट वन की कहानी को आगे बढ़ाया गया है इसमें आपको एक भाभी और उसके देवार की रोमेंटिक कहानी देखने को मिलेंगे कहानी में कुछ भी नया नहीं है बस चावल हाउस की कहानी को आगे ले गया है अगर आपको एई वेब सिरीज देखना है तो उल्लू आप पर धेख सकते हूं अगर आपको नहीं मालूम तो आपकी जानकारी के लिए बता दे की उल्लू एप एक OTT प्लेट फार्म है जिस पर आपको एक से बढ़कर एक वेब सिरीज देखने को मिलती है जिसमें आपको रोमास, कॉमेडी, ड्रामा, थ्रिलर इत्यादी देखने को मिलता है इस प्लेट फार्म के सभी वेब सिरीज एक से बढ़कर एक होती है नमबर चार लाल लिहाफा पार्ट टू लाल लिहाफ लाल लिहाफ वेब सिरीज की कहानी एक विवाहित महिला की कहानी है जो अपने विवाहित जीवन और पती द्वारा परेशान है इस वजह से वह एक महिला के साथ शारिरिक संबंध बनाती है यह जानने के लिए कि उसका जीवन आगे कैसा होगा देखिए लाहा ल इस मैसेज में आपको देखने को मिलेगा कि मुंबई में रहने वाले लोगों की जिन्दगी चौल में किसी होती है। एक ही कमरे में कैसे बहुत सारे लोग एक साथ रहते हैं। इस वेब सिरीज में रोःत नाम का एक लड़का है, जो गाउ से काम करने के लिए मुंबई शहर आता है, और आपने मामा मामी के घर पर रुपता है। मामी रेनू को देखकर रोहित से कहती है यह भानू भया की बीवी और भाभी है। रेनू रोहित को देखकर अपने आप को भूल जाती है जब रोहित बातरूम में फ्रेश होने जाता है। तब रेनू उसे चुप चुप कर देखती है जिसके बाद रोहित के आता है चुप च 2021 को चॉल हाउस चरम सुख, चावल हाउस चरम सुख, वेब सिरीज देखना ना भूले।